question में क्या कहता है सर, एक कंपनी है XZED limited और प्रोडक्ट कहता है कि तीन रुपये पर यूनिट है, प्रोडक्ट तीन रुपये पर यूनिट के हिसाब से the company first in first out FIFO का मेथड अप्लाई करता है एक्चुअल कॉस्ट सिस्टम के हिसाब से। A new fix manufacturing overhead is the compute each year by the dividing of the actual fix cost manufacturing overhead. कहता है कि हर साल का हमारा जो होगा न्यू कॉस्ट निकलेगा by actual production cost. The following आपके पास कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है दो साल का। कहता है सर सेल्स हम इतने यूनिट करने वाले हैं, ये यूनिट में है, प्रोडक्शन यूनिट हमारी इतनी होगी। सर कॉस्ट की बात कर लेते हैं, इसकी सात सौ रुपये कॉस्ट आएगी। तो हर बार की हमें क्या करना होगा, यूनिट के हिसाब से डिवाइड करके निकाल लेंगे, जैसे कि प्रोडक्शन किया और वेरिएबल, तो उसके हिसाब से निकल जाएगा। फिक्स का खर्चा ये है, वेरिएबल एडमिन ये है, फिक्स ये है। Prepare the statement on the base of absorption costing और वेरिएबल कॉस्टिंग और गिव the reason क्यों डिफरेंस आया इन दोनों में। तो हमें दो साल का बनाना है, दो साल का हमें बना के चलना है वेरिएबल वाला और दो साल का, तो मैं दो कॉलम ड्रॉ कर लूंगा, that's it, और कुछ ज़्यादा नहीं होने वाला। तो फटाफट से हम कॉलम बना लेते हैं। अब हमें दो कॉलम की ज़रूरत पड़ जाएगी, एक कॉलम और ये दो कॉलम ईयर वाइज ले लेंगे, ठीक है ना। हाँ चलिए sir, year one year two, two, थोड़ा साइज को रिड्यूस करेंगे।
Sir year one year two, पहले एब्जॉर्प्शन, ये income statement as per absorption और सर ये एज पर मार्जिनल पर्टिकुलर और पर्टिकुलर। यहाँ पे सर ओपनिंग स्टॉक भी आएगा जो हम देखेंगे अभी, और ओपनिंग स्टॉक आपको देख के पता चलेगा कि क्या लेना है। ठीक है सर, चलिए एक एक करके question पढ़ लिया है हमने और एक एक करके हम पुट करते जाएंगे। पहले हम इसको बना लेते हैं एब्जॉर्प्शन वाले। एब्जॉर्प्शन वाले में तो कौन सा लेते हैं, दोनों लेते हैं, फिक्स वाला भी और वेरिएबल वाला भी। तो सर एब्जॉर्प्शन वाले में सबसे पहले हम ले लेते हैं सेल्स। हम ईयर वन का पहले कर लेंगे फिर ईयर टू का। सेल्स तो दोनों ही लिख लेते हैं। तो सेल्स कहता है सर एक हज़ार यूनिट, और सबसे स्टार्टिंग में कह दिया कि हम जो यूनिट बेचने वाले हैं वो तीन रुपए के हिसाब से करने वाले हैं। तो सर तीन के हिसाब से यहाँ पे तीन हज़ार, और दूसरे में सेल्स हमारा है बारह सौ यूनिट, तीन के हिसाब से छत्तीस सौ रुपये। बस इसके बाद हम ईयर वन पहले कंप्लीट करेंगे, लेस कर देंगे यहाँ से हम, या फिर हम पहले निकालेंगे production cost. Production cost, production cost में क्या क्या लेंगे सर? सबसे पहले वेरिएबल कॉस्ट। तो अगर मैं वेरिएबल कॉस्ट की मैं बात करूं तो वेरिएबल कॉस्ट में क्या रहेगा सर? वेरिएबल कॉस्ट के अंदर देखा जाए तो कहता है वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग सात सौ रुपये ईयर वन का, सात सौ रुपये। और ईयर टू का भी लेना चाहो तो ले सकते हो, ले लेते हैं सर वेरिएबल पाँच सौ रुपये। सर चेंज हो गया है, क्यों हुआ वो एग्जामिनर दिया फिक्स कॉस्ट सात सौ सात सौ, correct sir. Fix cost के बाद अब आ जाता है वेरिएबल मार्केटिंग और एडमिन का, वो बाद में देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या निकाल लेंगे, ये आ जाएगा हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। सर ये आ गया हमारा cost of production, cost of production. Sir ये आ गया चौदह सौ रुपये और ये आ गया बारह सौ रुपये। अब सवाल यहां से आता है सर हमने यूनिट कितने प्रोड्यूस किए, सर यूनिट प्रोड्यूस किए चौदह सौ। सर चौदह सौ में से कितने सेल कर दिए? मैं ईयर वन की बात कर रहा हूँ। सर सेल कितने कर दिए? सर सेल कर पाए हज़ार, यानी सर इस साल हमारे बच गए होंगे कितने यूनिट? चार सौ यूनिट। ये हमारे कौन से हैं? क्लोजिंग। जब हम जैसे ही सेकंड ईयर में जाएँगे तो सेकंड ईयर में हमारे पास एक ओपनिंग स्टॉक नाम का भी सामान होगा। क्यों सर? अब इस साल जो बचा है ऐसा थोड़ी उसको स्टॉक को हम फेंक देंगे, उस स्टॉक को अगले साल इस्तेमाल करेंगे ना, और अगले साल जब इस्तेमाल करेंगे तो यही क्लोजिंग इस साइड का क्या बनेगा सर? इस ईयर का बनेगा opening stock. Sir opening stock कितने का होगा इस साल? हमारा ओपनिंग स्टॉक सर इस साल का होगा हमारा चार सौ। ओपनिंग स्टॉक कितने का हो गया? चार सौ। सर अगेन, या फिर मैं ओपनिंग स्टॉक को मैं नीचे लिख दूँगा नेक्स्ट ईयर के लिए। मैं आपको सिंपली बता दूँ कि सर इस साल अगेन हमारा कितना प्रोडक्शन है, question हालाँकि दे रहा है, देना नहीं चाहिए था तब भी निकाल लेते हैं, हज़ार यूनिट ही प्रोड्यूस कर पाए। लेकिन आपको हैरानी होगी सर हज़ार बना के कैसे बारह सौ बेच सकता है, तो सर पुराना भी पड़ा हुआ है जो मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख रहा हूँ चार सौ, तो टोटल कितने हो गए सर? हज़ार और चौदह सौ। और कहता है सेल्स हमने कितने यूनिट करें सर? बारह सौ, तो चौदह सौ में से बारह सौ यूनिट बेच दिए तो क्लोजिंग स्टॉक कितना आ जाएगा सर? क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा दो सौ यूनिट। सर यहाँ पे फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हो, वैसे फॉर्मूला से अच्छा मैं कहता हूँ कि माइंड में कैलकुलेशन करिए, फॉर्मूले की कोई जगह मत रखिए, सिंपल आपका सवाल हो जाता है। तो सबसे पहले ये यूनिट देखो कि हमारा यहाँ पे लेस हो जाएगा सर, लेस हो जाएगा ओपनिंग स्टॉक, लेस हो जाएगा opening stock. Sir opening stock जो लेस होगा, आप बताइए क्या ईयर वन में है? सर नहीं है, ईयर टू में निकाल के देखेंगे, लेस नहीं सॉरी ऐड होता है। ओपनिंग स्टॉक क्या हो जाता है सर हमारा? ऐड होता है, ऐड, और लेस हो जाएगा हमारा closing stock. Sir closing stock की बात करें तो क्लोजिंग स्टॉक तो कितने यूनिट है पहले साल के अंदर? चार सौ यूनिट है। अब इसका रेट निकालना पड़ेगा सर, इसका रेट निकालते हैं सर, तो रेट आएगा हमारा production divided by unit. Production कितना है सर? चौदह सौ डिवाइडेड बाय यूनिट कितने प्रोड्यूस किए हैं? चौदह सौ, तो कितने रुपए आ गया सर? एक रुपए का रेट आ गया है यहाँ पे, तो multiply by one that is a four hundred sir. और यही वाला क्लोजिंग स्टॉक अगले साल ओपनिंग बनेगा, जो कि यहाँ माइनस कर देंगे चार सौ रुपए, जो कि माइनस कर देंगे चार सौ। और सर इस साल का क्लोजिंग स्टॉक आएगा, इसका रेट हमें अलग से निकालना पड़ेगा यहाँ पे। सर इसके लिए जो रेट निकलेगा सर सेकंड ईयर के अंदर प्रोडक्शन कितने का है सर? बारह सौ रुपए का, और यूनिट प्रोडक्शन कितने हैं हमारे? यूनिट प्रोडक्शन हज़ार का है। यहाँ पे एक रुपये बीस पैसे का रेट आ गया सर, एक रुपये बीस पैसे। और यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक सेकंड वाले के लिए ईयर टू लिख देता हूँ, ईयर टू के लिए क्लोजिंग स्टॉक कितना निकला था? दो सौ रुपये, तो दो सौ इंटू में वन पॉइंट टू करेंगे आप, तो वन पॉइंट टू इंटू में टू हंड्रेड आ जाएगा दो सौ चालीस रुपये।
दो सौ इंटू में वन पॉइंट टू, दो सौ चालीस रुपये ये हो जाएगा हमारा। ये भी लेस हो गया सर और ये भी लेस हो गया। पहले आप यहाँ तक अगर आपको बातें समझ में आ गई तो आगे रास्ता बहुत आसान है, फिर तो कुछ बचा ही नहीं सवाल के अंदर, जो बताना था वो मैंने समझा दिया है सर। बताइए कोई दिक्कत यहाँ तक? हाँ सर, ओपनिंग स्टॉक ऐड होगा, बिल्कुल साक्षी मैंने ऐड कर दिया है, ऐड ही किया मैंने ओपनिंग। ओहो, ओपनिंग लेस का सिंबल लगा दिया मैंने गलती से ना, तो ये ऐड होगा, ठीक है। अब ठीक है, ये 2400 क्यों हो गया सर? 240 होगा ये, ये 240 होगा। बताइए यहाँ तक कोई सवाल में दिक्कत? यहाँ तक सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है सर? सेकंड वाला रिपीट कर दो। तो सबसे पहले देखो, हम पहले वाले को बना रहे थे, मैं सेकंड वाले को एक बार मिटा ही देता हूँ आपको समझाने के पर्पज के लिए। ये लो मिटा दिया, ठीक है। हम पहले वाले को बना रहे हैं सर, कलर भी चेंज कर लेते हैं समझाने के लिए। जो पहले वाला बनाया है, पहले पहले वाले में समझ में आ गया सब कुछ 400। अब जो इस साल का क्लोजिंग होगा, सेकेंड ईयर का ऑटोमेटिक ओपनिंग जाएगा, तो इस साल क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू कितनी है 400, तो सेकेंड ईयर में भी क्या चला गया हमारा 400 रुपए ओपनिंग। पहले तो क्लोजिंग और ओपनिंग को कंपेयर करो सर, क्लोजिंग और ओपनिंग को कंपेयर करो, बताइए क्लोजिंग और ओपनिंग समझ में आया कि नहीं आया? पहले क्लोजिंग और ओपनिंग को बताइए समझ में आया कि नहीं आया? सर सेकंड का रेट 12 होगा, 12 होगा, 1200, ओहो वो हजार लिखना है, कितनी गलतियां, समझ में आ गया। वो हजार लिखना था, नीचे डिवाइड करना था, प्रोडक्शन हजार था, एक जीरो कम लग गया। अब ओपनिंग, अब इसका क्लोजिंग क्या होगा 1.2, तो 240, क्योंकि सेकंड में बचे कितने 200। कैसे 200 बचे सर? ये देखिए क्लोजिंग स्टॉक निकालने का तरीका। सर क्लोजिंग स्टॉक कैसे निकालेंगे? यूनिट में निकालना सिखा रहा हूं। फॉर्मूला कहता है सर, फॉर्मूला कहता है production cost of goods sold COGS, वो भी यूनिट में sir, is equal to is equal to COGS is equal to आपका COGS is equal to क्या होता है opening stock plus production unit minus closing stock. तो सर ओपनिंग स्टॉक COGS कितने यूनिट सोल्ड किए हैं? COGS मतलब सेल्स यूनिट, सेल्स यूनिट कितने थे 1200। ओपनिंग स्टॉक क्या था सर 400। प्रोडक्शन कितने थे sir 1000। Closing stock sir question mark. तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपके 200 यूनिट आ जाएंगे, जो कि क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो सर अब फटाफट से माइनस कर लेते हैं, ये बच गया 1000 और ये आ जाएगा हमारा 1200 प्लस में 400 और माइनस में 240, ये आ जाएगा 1360 रुपये। अब यहाँ से क्या माइनस करेंगे, ये आ गया हमारा cost of goods sold, cost of goods sold. Sir यहाँ से लेस कर दीजिए, लेस क्या करना है, टोटल कॉस्ट निकालने के लिए तो ऐड करना होगा। ऐड हो जाएगा हमारा सेलिंग एंड एडमिन, ठीक है, यहाँ पे फिक्स कॉस्ट भी आ जाएगा और वेरिएबल कॉस्ट भी आ जाएगा। तो देखिए सेलिंग और एडमिन का फिक्स कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट, तो सेलिंग का जो हमारा मार्केटिंग एडमिनिस्ट्रेशन, मार्केटिंग मतलब सेलिंग ही हो गया, तो ये सर कितना आ गया, हज़ार रुपये का वेरिएबल है और चार सौ रुपये का फिक्स है, तो हज़ार चार सौ, तो ये आ गया हज़ार और ये आ गया चार सौ। सेम दूसरे साइड देख ले तो बारह सौ चार सौ, ये बारह सौ और ये तो फिक्स है, तो that's why ये फिक्स ही दिखा आपको। चलिए सर अब आ जाएगा हमारा सर टोटल कॉस्ट, और तो कोई कॉस्ट में है नहीं, तो टोटल कॉस्ट कितने आ जाएंगे, एक हज़ार, एक हज़ार, दो हज़ार, ये बहुत ज़्यादा है हज़ार, कोई बात नहीं अब है तो है, चौबीस सौ, और ये आ जाएगा हमारा तेरह सौ साठ प्लस में बारह सौ प्लस में चार सौ, तो ये आ गया उनतीस सौ साठ। प्रॉफिट निकाल लेते हैं, क्या होगा सर, सेल्स माइनस में टीसी टोटल कॉस्ट, तो चौबीस सौ माइनस में तीन हज़ार छः सौ रुपये, और सर यहाँ पे है छत्तीस सौ माइनस, तो ये आ गया छः सौ चालीस रुपये। पहला स्टेटमेंट रेडी हो गया। सेकंड स्टेटमेंट पे अगेन आ जाते हैं हम सेल्स, तो सर सेल्स में बदलाव होना ही नहीं है, तीन हज़ार और छत्तीस सौ। अब वेरिएबल कॉस्ट निकाल लेते हैं, सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट वाला पोर्शन ले लेंगे। सर वेरिएबल कॉस्ट निकालने के लिए वेरिएबल वाला कॉस्ट पोर्शन तो लेंगे आप, लेकिन इसके अंदर क्या क्या लेंगे, पहले हम ले लेते हैं वेरिएबल में, question खुद कह रहा है variable manufacturing. Sir variable manufacturing कहता है सर ये कितने होंगे हमारे, दोनों के अलग अलग दे रखे थे सात सौ और पाँच सौ, तो लिख लेते हैं। फिक्स वाला इसमें ऐड नहीं होगा, तो यही आ जाएगा हमारा सर, यही क्या आ जाएगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, क्योंकि और तो कुछ है नहीं बनाने के लिए, सिर्फ यही लगा प्रोडक्शन में। तो सर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सात सौ और पाँच सौ, इसमें ऐड कर देंगे हम कॉस्ट ऑफ, ऐड कर देंगे ओपनिंग स्टॉक और लेस कर देंगे हम क्लोजिंग स्टॉक।
सर यूनिट के टर्म्स में दोनों पता है, लेकिन रुपीस के टर्म्स में फ़र्क आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे रेट निकालना पड़ेगा। अब यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक है नहीं, यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक हमारा है सर 400 यूनिट जो कि हमने निकाला है वही रहेगा 400, लेकिन पर यूनिट रेट अलग आ जाएगा सर, पर यूनिट रेट अलग आ जाएगा, पर यूनिट रेट अलग आएगा। कहाँ निकालें हम पर यूनिट रेट? मैं यहाँ निकाल लेता हूँ पर यूनिट रेट, ठीक है, आपका मार्जिनल में सर क्लोजिंग स्टॉक का पर यूनिट ईयर वन सर क्या आएगा, प्रोडक्शन 700 डिवाइडेड बाय सर कितने यूनिट प्रोड्यूस किए, तो सर प्रोडक्शन 1400 है, तो ये आ गया सर 700 डिवाइडेड बाय 1400.5, पॉइंट फाइव आएगा इंटू में पॉइंट फाइव, यानी सर दो सौ रुपये। और यही 200 अगली बार ओपनिंग बनेगा जो कि माइनस दो सौ आ गया। सर यहाँ पे क्लोजिंग कितने आएंगे, क्लोजिंग 200 है, इसका प्रोडक्शन ईयर टू का, ईयर टू का प्रोडक्शन 500 है, और कितने यूनिट बनाए थे ईयर टू में, ईयर टू में सर यूनिट हज़ार ही बनाया है, तो इत्तफाकन इसका भी 0.5 आ गया। तो यहाँ पे यूनिट बचे हैं 200, तो 200 इंटू में 0.5 आ जाएगा, याद है ना 200 बचे थे क्लोजिंग में, तो इसका आ जाएगा 100 रुपये। चलिए सर ये आ गया हमारा, सर क्या आ गया ये सर 700 में से 200 आपका ऐड हो जाएगा क्योंकि ये, ये वाला सॉरी लेस हो जाएगा तो बचा 500, और इसके अंदर 700 में 200 ऐड होगा, 700 और 100 माइनस, तो ये होगा 600, करेक्ट। अब आ जाते हैं सर इसमें हम करते हैं ऐड सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, वो भी वेरिएबल कॉस्ट वाला। तो वेरिएबल कॉस्ट वाला सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन देखा जाए तो 1000 और 1200 है, 1000 और 1200। सर अब जो निकल के आएगा वो आएगा total cost, total variable cost, total variable cost. Sir जो टोटल वेरिएबल कॉस्ट ये निकल के आया है, colour change, total variable cost जो निकल के आया है वो आया है सर कितना, 1500 और 12 और 6 1800। अब सर इसमें से निकाल लेंगे कंट्रीब्यूशन, क्या है सर, सेल्स माइनस में वीसी, सेल्स वीसी यानी यहाँ 1500 आ गया सर, और यहाँ पे 3600, यहाँ 1800 आ गया सर। अब माइनस कर देते हैं हम क्या सर, अब माइनस कर देते हैं हम fix cost, less fix cost. Sir दो होंगे, एक होंगे मैन्युफैक्चरिंग वाला और एक होगा सेलिंग वाला। तो सर मैन्युफैक्चरिंग वाला था हमारा कितने का फिक्स कॉस्ट, आप देखिए मैंने 700 700, और वेरिएबल वाला था हमारा मतलब 400 400।
जब हम इसको माइनस कर देंगे तो हमारे पास रिजल्ट आएगा सर जो हम निकालना चाहते थे प्रॉफिट, हमारे पास रिजल्ट आएगा सर प्रॉफिट। सर प्रॉफिट क्या आएगा, 1500 माइनस में 1100, 400 रुपये, और सर 1800 माइनस में 1100 यानी 700 रुपये। तो देखिए यहाँ पे प्रॉफिट में काफ़ी डिफर आ गया, यहाँ पे 600, 400, 640 और 700। तो ये क्यों डिफरेंस आया है, रीज़न भी देने देना था। तो रीज़न हम देंगे कि हमारा इसलिए डिफरेंस आया है क्योंकि यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू ये थी और यहाँ पे ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक दोनों वैल्यू था, इसलिए दोनों साल में हमारा क्या आ गया सर, यहाँ पे डिफरेंस आ गया है। तो सर सवाल नंबर 2 भी खत्म हो गया। किसी को दिक्कत है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। देखिए बिल्कुल सिंपल सिंपल सा question है ये, एग्जाम में आया हुआ है 10 नंबर 15 नंबर में। बस आपको क्या है फॉर्मेट लर्निंग का है, कहाँ पे क्या यूनिट लेना है बस आपको ये पता होना चाहिए। और सवाल में कुछ नहीं, एक एडजस्टमेंट है इसके अंदर, वो एडजस्टमेंट के बाद तो चैप्टर ही खत्म हो जाता है, क्योंकि कुछ इफेक्ट्स आ जाते हैं यहाँ पे हमारे वेरिएबल मार्जिनल के लेने से, तो हम अंडर ऑब्जॉर्प्शन या ओवर ऑब्जॉर्प्शन यहाँ पे एक एडजस्टमेंट मार देते हैं। तो पहले यहाँ तक देखिए, कोई दिक्कत है तो बताइए।